अच्छा, विंड मिल में एनर्जी कहाँ से आती है? विंड टरबाइन में एनर्जी कहाँ से होती है? उसकी सोर्स क्या है? सोर्स तो ऑब्वियसली आपको पता है, इस वजह से हम बात कर रहे हैं विंड मिल की, तो इसका मतलब है कि हवा से आ रही है। हवा में एनर्जी कहाँ से आती है, वो सबसे बड़ी बात यह है। तो मैंने इसके बारे में एक पहले वाले मॉड्यूल में भी आपको बताया था कि एक एक चीज़ होती है जिसे हीट कैपेसिटी कहते हैं या स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कह लें। हीट हीट कैपेसिटी का मतलब ये होता है कि कितनी एनर्जी मिले कि एक ग्राम की कोई चीज़ उसका एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ जाए, है ना। अगर ये ग्राम इसमें लगा देंगे तो फिर वो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हो जाएगी, वरना तो फिर सिर्फ हीट कैपेसिटी वाली बात होती है। तो वो वो उस चीज़ को अगर अगर आपको पहले भी समझ में आ, समझा चुका हूँ, इसको दोबारा मैं समझा दूंगा ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि हवा में एनर्जी कहाँ से आती है। जो हवा चलती है वो चलती क्यों है, और चलती अगर है तो तेज़ क्यों चलती है और हल्की क्यों चलती है, उसकी सारी वजह जो है ना वो रिलेटेड है सूरज से। तो मैंने पहले भी आपको ये बात बताई कि ये सारी चीज़ें जो है फोटोवोल्टेक्स, Wind Energy और बायो बायो एनर्जी, ये तीनों चीज़ें रिलेटेड हैं, बल्कि ओशन थर्मल एनर्जी, ये चारों चीज़ें रिलेटेड हैं सोलर एनर्जी से। सो इसका तो बहुत ही ऑब्वियस सा, बहुत ही डायरेक्ट ताल्लुक है। बगैर सूरज के कोई हवा चलना ज़रा मुश्किल हो जाती है। अब कहेंगे जी हवा तो रात को भी चलती है, मैं आपको बताऊंगा हवा रात को क्यों चलती है। उसका ओरिजिन जो है वो सूरज ही है, लेकिन उसका अफेक्ट जो है वो देर तक के चलता रहता है। तो ये इस सेक्शन में हम देखेंगे कि Wind Energy क्या है। अब पूरी तफसील जो है इसको सारी, जैसे लोग कहते हैं ना कि एक तस्वीर से हज़ार बातें हो सकती हैं, तो इन हज़ार बातों के बजाय मैं आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ, फिर मैं आपको समझाऊँ कि हीट कैपेसिटी और एनर्जी में क्या कनेक्शन है। अब ये देखें, ये एक साहिल की तस्वीर है। ये मेरा ख्याल ये है कि ये फ्लोरिडा का साहिल है कोई, लेकिन कोई भी साहिल हो, कराची का भी हो सकता है, ग्वादर का भी हो सकता है। तो साहिल है, राइट साइड पे पानी है, लेफ्ट साइड पे ज़मीन है। आपको मैंने पहले भी नंबर दिखाए थे कि हीट कैपेसिटी जो सॉइल के होते हैं और हीट कैपेसिटी जो पानी की होती है उसमें फ़र्क क्या होता है। पानी की हीट कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, four cal four calories per gram per degree centigrade है। बाकी चीज़ें जो है ना, लेफ्ट साइड पे जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल है, सीमेंट है, सॉइल है, रोड है, ये वो सब, उनकी हीट कैपेसिटी बहुत कम होती है। इसका मतलब फिजिकली क्या हुआ, हीट कैपेसिटी का ज़्यादा होना या कम होना, मतलब यही होता है कि कितना कितनी हीट एब्जॉर्ब करे कि वो टेम्परेचर आगे बढ़ जाए एक डिग्री। तो अगर वो हीट कैपेसिटी ज़्यादा है, इसका मतलब वो बहुत सारी हीट एब्जॉर्ब करेगी और हीट एब्जॉर्ब करने के बाद उसका टेम्परेचर बढ़ेगा। अगर हीट कैपेसिटी कम है तो इसका मतलब वो बहुत थोड़ी हीट एब्जॉर्ब करके उसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा। अब जैसे मेटल है, आप कार देखें, कार खड़ी होती है, उसको टच करें कितनी गर्म हो जाती है।
गर्म होने का मतलब क्या है, उसकी हीट कैपेसिटी बहुत कम है, हर जगह वही पड़ रही है। शीशा जो है वो इतना गर्म नहीं होता, जो वो आपके मेटल है वो ज़्यादा गर्म हो जाते हैं कि वो थोड़ी सी वो हीट एब्जॉर्ब करके उनका टेम्परेचर आगे बढ़ जाता है। एक इसमें थोड़ा सा हीट कंडक्शन का भी मसला होता है, वो अभी इसको मैं इग्नोर कर दूंगा। तो राइट हैंड साइड पे जो पानी है वो बहुत आहिस्ता आहिस्ता गर्म हो रहा है, दिन की बात कर रहा हूँ, पूरा दिन निकला हुआ है, बारह बजे है, पूरा सूरज चमक रहा है। राइट हैंड साइड पे जो पानी है उसकी हीट कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब जितना भी पड़ता रहे ना पानी पे सूरज, उसका टेम्परेचर ज़्यादा नहीं बढ़ता, बहुत ही स्लोली स्लोली बढ़ बढ़ना शुरू हो जाता है। लेफ्ट साइड पे जो सारे कंस्ट्रक्शन मटेरियल है, सॉइल वगैरह, घर वगैरह, उनकी हीट कैपेसिटी बहुत कम है, तो इसका मतलब उनका टेम्परेचर एकदम से तेज़ होना शुरू हो जाता है, है ना। अगर पानी का टेम्परेचर अगर देखेंगे, सिर्फ एक स्पेसिफिक टेम्परेचर देखेंगे ना, तो शायद पानी का टेम्परेचर अगर आ, क्या जो 20-22 डिग्री सेंटीग्रेड हो, तो सॉइल का टेम्परेचर या घर का टेम्परेचर वो 30, 40, 45 तक भी पहुंच सकता है। अब इतना टेम्परेचर अगर डिफरेंट हो जाए तो उसके ऊपर जो हवा है, साहिल के ऊपर जो हवा है वो भी गर्म होगी, ठीक है ना। गर्म होने से क्या होता है, कोई भी चीज़ गर्म होती है वो एक्सपेंड होती है। एक्सपेंड होने का मतलब इसकी डेंसिटी कम हो जाती है, डेंसिटी का मतलब ये कि वो ऊपर जाना शुरू हो जाती है। तो हवा गर्म हुई वो ऊपर जाना शुरू, ये साहिल पे हो रहा है, पानी में नहीं हो रहा, साहिल पे हो रहा है। जैसे ही साहिल पे ऊपर गई पानी, हवा ऊपर गई, तो अब वो नीचे वैक्यूम तो नहीं हो सकता। नेचर जो है वो वैक्यूम को बहुत ही डिसलाइक करता है, वैक्यूम बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो जैसे ही वैक्यूम क्रिएट होता है ना, नीचे से हवा ऊपर चलेगी, नीचे क्या है, कुछ नहीं है, तो ये जो समंदर में जो हवा है ना, वो फिर अंदर आना शुरू हो जाती है। साहिल से ऊपर गई हवा से, समंदर से हवा अंदर, ठीक है ना, और फिर वो इस तरह रोटेशन शुरू हो जाता है। पानी से साहिल ऊपर गए, फिर पानी से साहिल, फिर ऊपर गए, ये पूरा रोटेशन दिन में पानी से साहिल तक की हवा आती रहती है। अब आप किसी साहिली शहर पे चले जाएं, कराची शहर में चले जाएं, दिन में हबस हो यहाँ पे नॉर्थ में, लेकिन कराची में कम अज़ कम हवा चलती रहती है। ह्यूमिडिटी की एक अलग परेशानी है, वो दूसरी बात है, लेकिन कम अज़ कम हवा चलती रहती है। रात को क्या हुआ, उल्टा हिसाब, पानी गर्म हो गया काफ़ी सारी दिन की वजह से, तो वो गर्म ही रहेगा, उसको ठंडा होने में बहुत टाइम लगेगा क्योंकि इसकी हीट कैपेसिटी ज़्यादा है, वो होल्ड कर सकता है टेम्परेचर। साहिल की जो चीज़ें वो नहीं कर सकती, तो इसका मतलब पानी जो है गर्म हो गया साहिल के हिसाब से, तो पानी के ऊपर जो हवा थी वो अब ऊपर चलना शुरू हो गई, तो बिल्कुल उल्टा इफेक्ट शुरू हो गया। अब हवा जो है वो साहिल से पानी की तरफ जाती है रात को, सुबह दिन के दिन, दिन के वक्त पानी से साहिल की तरफ चल रही थी, रात को साहिल से पानी की तरफ उसने चलना शुरू कर दिया। तो ये सर्कुलेशन चलती रहती है। अब ये तो मैंने एक बहुत छोटी सी जगह की बात बताई, ये इसको अगर आप इसको ग्लोबलाइज कर लें, इसको अगर आप पूरे मुल्क में कर लें, हर के कुछ जगह सूरज ज़्यादा पड़ा, कुछ जगह सूरज कम पड़ा, तो आगे पीछे टेम्परेचर हो गया ना। अब जब आगे पीछे टेम्परेचर हो गया तो यकीनन ऐसा हुआ कि हवा जो है जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है, जहाँ टेम्परेचर कम है वहाँ से हवा चलती है, जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है वहाँ तक के।
तो इससे फिर तूफान भी आते हैं, इससे सारी चीज़ें इसी हीट कैपेसिटी की वजह से, डिफरेंस ऑफ हीट कैपेसिटी की वजह से सारी होती हैं। तो ये वजह है हवा के चलने का और हवा की एनर्जी का, कितना ज़्यादा हवा की एनर्जी है। इसी वजह से ज़्यादातर जो मिल विंड मिल लगाते हैं ना, वो विंड टर्बाइन जो लगाते हैं ना, वो पानी के पास ही लगाते हैं। पहाड़ियों पे भी लगाते हैं, कुछ ऐसी जगहें ख़ास अभी मैं बताऊंगा उनको। और ये एनोमीटर है जिससे उसकी विंड स्पीड का अंदाज़ा लगाया जाता है कि इसकी विंड स्पीड कितनी है। कभी भी कोई वेदर स्टेशन आप देखेंगे तो उसमें यकीनन ये लगा होगा। अब ये अमेरिका में ये है, अब जितना नीला होता जाएगा उसका मतलब वहाँ पे विंड की रफ्तार ज़्यादा होती जाएगी, ऑन एन एवरेज, साल भर का एवरेज है। तो आप देख लें कहाँ पे विंड टर्बाइन लगानी चाहिए, कहाँ पे नहीं लगानी चाहिए। जो बिल्कुल वाइट हिस्सा है वहाँ पे हवा बहुत कम चलती है, तो इस वजह से वहाँ नहीं लगता। बीच के हिस्से में काफ़ी होता है, वो एक मिसिसिपी रिवर है, वो नीचे वैली है, इसका मतलब ऊपर से नीचे पूरा हवा चलती रहती है, तो उसमें काफ़ी साइक्लोन वगैरह भी आते रहते हैं इस इलाके के अंदर। फिर लेफ़्ट साइड पे अगर कैलिफोर्निया के आसपास चले जाएं, कैस्केड माउंटेन्स वगैरह के अंदर, तो वहाँ पे काफ़ी सारी Wind Energy मिल जाती है, जहाँ पे बहुत सारी विंड टर्बाइंस लगे हुए हैं एनर्जी कन्वर्जन के लिए। ये यूरोप की कहानी है कि बाकी यूरोप में तो बहुत कम है, सिर्फ स्पेन में है, थोड़ा सा जर्मनी में, जर्मनी में काफ़ी सारी विंड मिल्स लगी हुई हैं। ख़ास एक वैली है, राइन वैली, जहाँ से हवा जो है बहुत ज़्यादा, क्योंकि वैली है इसका मतलब हवा की स्पीड बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो वहाँ पे उन्होंने बहुत सारी लगाई हुई हैं। वरना बाकी जगह देखें, स्कैंडिनेविया में सिर्फ जाके आपको अच्छी एनर्जी मिलती है, जहाँ पे उन्होंने बहुत सारी विंड टर्बाइन लगाए हुए हैं। यह है पाकिस्तान की कहानी। अब आप देखें इसमें कलर चेक कर लें, पीछे जो दिखाई थी मैंने स्लाइड्स, और उनको थोड़ा सा कंपेयर कर लें, तो बहुत छोटी ऐसी जगह है जहाँ पे आपको ऐसी जगह मिलेगी कि जहाँ पे विंड की रफ्तार जो है अच्छी है कि वहाँ पे विंड टर्बाइन लगा के इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। एक तो झम्पीर है, आपने सुना होगा, झम्पीर सिंध में है, और वहाँ पे अभी भी छोटी छोटी काफ़ी सारी विंड मिल उन्होंने लगा दी हैं, विंड टर्बाइन लगा दी हैं, लेकिन उससे अभी इतनी एक्सपेरिमेंटली समझ लें, उससे उतना ज़्यादा पावर उसमें डेवलप नहीं होती है। एक बहुत अच्छी जगह जो है वो बलूचिस्तान के अंदर है। अब ये मैंने आपको सोलर एनर्जी के तवस्सुत से भी बताया था कि बलूचिस्तान में कुछ जगहें ऐसी हैं जहाँ हवा चलती है, सूरज भी बहुत अच्छा होता है, परफेक्ट कॉम्बिनेशन के उसको सोलर पावर, सोलर पार्क और विंड टर्बाइन मिला के उसमें लगा दें तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वहाँ कोई जाता नहीं है। लेकिन बलूचिस्तान में यकीनन कुछ गुंजाइश ऐसी है कि जहाँ पे ये हो सकता है। खैबर पख्तूनख्वा में, के पी के में भी कुछ ऐसी जगहें हैं जहाँ पे ऐसी विंड मिल कम अज़ कम लोकल पैमाने तक के विंड टर्बाइन लग सकती है, जहाँ पे छोटे मोटे टर्बाइन लगा लगा देना तो उससे भी कम अज़ कम इतना गुजारा हो सकता है कि जितनी भी दिन में सोलर सेल लगा के चले इलेक्ट्रिसिटी ले लें, रात को विंड मिल से इलेक्ट्रिसिटी ले लें, तो दोनों मिला के कुछ ना कुछ गुजारा हो सकता है।